असलाम अलेकुम दोस्तों तो हमारी अभी डिज जो है वो इंस्टॉलेशन पर चली गई है दो चारचार फिट की डिज जो है वो इंस्टॉल हो रही है यह आप देखें यह भाई काम कर रहा है एक टिश यह पढ़ी है एक यह मौझूद है इस पर पाकिस्तानी इंडियन सारे चैनल आईंगे सिबय एक चैनल के जो हम टिवी है वो नहीं आएगा एक चारफिट की और एक छोटी डिश ले सकता था इंडियन पाकिस्तानी चैनल की नहीं है लेकिन उस पर एर भाई का कोई चैनल नहीं आता है तो इसनिए मुझे वो भाई ने मश्वरा दिया कि आप दो बड़ी डिश लें उस पर एर वाई के सारे चैनल आते हैं तो अभी यह देखें हो रहा इंस्टॉल पर चेक करेंगे कैसा रिजल्ट आ रहा है इसका और यह इसका रिसीवर है इको लिंग 5000 आए यह वाई-फाई है इसमें मौझूद भाई इसकी कनेक्टिविटी किस तरह होगी किस तरह एंबी लगेंगी क्या क्या होगा कि आप बता रहते हैं इन यह दोनों इसमिटों पर जो सिकनल जो कैच करेंगा अःे इसके का इन्धिया कि तुझ कष। अलग LMB लगती है अच्छा और बाकी जो एक डिश है जो एक पूरी LMB लगेगी एक और तीसरी वाली उसेट के लिए है सही यह क्या चीज़ है भी क्या कर रहे हैं यह लम्ब की सेटिंग कर रहा है अच्छा यह देखें आप यह होती है यह लम्ब्स यह एको लिंक एच्टी सी बेंड सिंगल मैड इन चाहिना यह एक लम्बी है यह दूसरी लम्बी है कि यह चीज़ है यह समान आप देखें दो लम्बी बड़ी है एक चोटी है अच्छे दो बड़ी लम्बी किस के पर काम आएंगी इंडियन नहीं एक पाक सेट पर और छोटी वाली इंडिया की होती है यह बड़ी वाली अच्छा एयर वाई के नहीं एक बड़ी अलग से लेनी पड़ी है मुझे कि यह एयर वाई की चैनल चलाने के निए एयर वाई के कोी महीं नहीं चलता कोई थो भी चैनल नहीं चलता थे ना यह बाई का बड़ी ऐसी क्छा ए मतलब आज एयर वाई वालों एसज़ाए उनकी सैटलाइट चेंज है अच्छा तो एर वाई की सैटलाइट चेंज होने की वज़ा से डबल खर्चा हो गया एक्स्टा तकरीबन तीन हजार रुपए एक्स्टा देने पड़ है क्योंकि उसकी वज़ा से जो है वो डिश बढ़ी आई अच्छा इस वाली डिश पर आप कितनी LMB करेंगे एक दो क्या है घए भाद प्राशे कहों I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. एक दर एलम भी लगा दी है, एर भाई के लिए और एक छूटी एलम भी लग रही है, इंडियन चैनल के लिए. प्यारीज दूवडियन चैनल के लिए्याँ बिए स्टम है, एक लाई में घुटी एलम दोट्टी लगाई पारीजाने खारीज. चुटी बश्तित्वायो नहें चैनल के लिए हैंपल के लिए स्टम सूड़गा दाईके लिए. तुफान ओफान आता है तो यह हिल जाती है क्या क्या रहा है बड़े तुफान में तो इसके नहीं दर दर होगी इसको बलाग देने पड़ेंगे अच्छे खराब तो नहीं होती किसी इसमें मतलब केस की कोई मुद्दत होती है एक दिएए साल तो मारी दोनों डिश है जो है वो अभी तैयार हो चुकी है अब हम इसको उपर लेके जाते है टावर पर टावर पर फिक्स करेंगे अभी हम इसके सिगनल जो है वो चेक कर रही है कुछ नजर नहीं यार अभी तो लेकिन ये भाई बताएंगे अभी ये कैसे दिखते है यार ये जो आ रहा है पटी है ये जो लाल पटी है ये स्ट्रेंद बता रहा है तो ये स्ट्रेंद है नहीं हो और बढ़ए है और नीचे क्वालिटी आरी है एक सही अगर आपको नजर आ रहा हो तो रैड़ पटी जो हेवो स्ट्रेंद की दिखा रहा है नीचे येलो है वह क्वालिटी की है यह दोनों भी बढ़ेंगे, यह जगा है जहां यह फिट हो रहा है, यह दूसरी दिश की जो है वो इंस्टॉल हो रही है यह पहले डिश हो चुकी है, अब इसकी सिर्फ वाइरिंग बागी है, यह मेरे लेफ सेट पर जो डिश है, यह पाकिस्तान पार्क सेट का जो सेटलाइ क्या भी का रहा है, जे सिगनल भी का रहा है, अच्छा, यह सिगनल कैच करने की कोशिश करता है, यह देखिए है डिपाइस लगी प्याइए होग! हाई सिगनल रसके सिगनल रसके सा बना प्योदया यहां पे में सिगनल मिल चुगा है है तो गया है इसको बबब बिलाते है आगयो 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 अपला येरा कर दो लो बो लो बो करो इस यह बिसकी को इल को अब यह ताल लगाएं यह बिसकी हैं लाएं वाएं यह बनी यह बंट खो है बहुत है इंक बहुत है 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 बहुत है ऑन्रेड़ करकाइजर है आजमें आजयगा है पार है dokładthought अजडर आज है अपिक अर्डेकिक आज़ ए 자 कि हले तान है है बहुत है değer ज Yaं पुक्ट लिए अले है नह है दो जगिह को इत झाम है तेक यदित राहा है जो कि अगूत कर दो दो लाइन अग। बढ़ने स्वाइब एिनान बडिट प्रॉड़ को नग। इंडिस नाइट झाल एनफ को नाइब को नग। से लग्स़ाट इसका इनान प्रॉट I wanna take it all in, I'm falling, the cityscape by night Wanna catch up my photos, where you go, every corner twice as bright There'll be my treasures forever, when I can't hold you tight I'll see the Stockholm Lights, the Stockholm Lights, the Stockholm Lights The Stockholm Lights, the Stockholm Lights The Stockholm Lights, the Stockholm Lights I'll see the Stockholm Lights, the Stockholm Lights, the Stockholm Lights The Stockholm Lights तो दोस्तों हम अपनी तीनो सैट्लाइट को ब्लाइड सकैन करेंगे सबस exploration हम पाक सैट की सैट्लाइट को ब्लाइड ईस्कैन करने जा रहे हैं यह रह behöver आ है यह आम देखें को चैनल अनममें मौसल होई हमने हैं इसको सेफ कर लिया अब हम दूसरी सट्लाइट को स्कैन करेंगे एंश्व सिक्स को हम स्कैन करने वाल है इंप्लाइंड स्कैन करेंगे पाक सेट पर हमें पाकिस्तानी चैनल मौसल हुए था है एन शे आप हमें इंडियन चैनल जो है वो मिलेंगे तो यह आप दिखने हैं इंडियन चैनल जो है यह कैच कर रहा है इस एक रहा है अब इससे सिक्स की स्कैनिंग कम्लेट हो चुकी है और यह इंडियन चैनल हमें मौस्ड चुकी है जिस यू टिवी आप दीख सकता है अब हम अपनी आखिरी स्टैलाइट को स्कैन करने जा रहा है है एशिया सेट वाली जिसमें हमें एयारवाय मिल जाएगा एयारवाय के जितने भी चैनल है वो इस सेट्राइट पर मौझूद है एशिया सेट इसको भी हम ब्लाइंड स्कैन करेंगे तो दोस्तों ही आप देखें हमारे पास एयारवाय भी आ चुका है और हम इसे अपने वाइफाई से कनेट कर लेंगे तो इस तरह जो डॉलर साइंस जिस चैनल पर बना वह आ रहा है इसका मतला पर वो चैनल जो है वो आपके वाइफाई जब मौझूद होगा जब आपका इंटरनेट चल रहा होगा वो तब चलेंगे तो दूस्तों मुझे आपकी वीडियो पसंद आई होगी अगर कोई चीज समझ भीना आए तो आप कांड़ी कॉमें बॉक्स में मुझसे वो पूछ सकते हैं मैं बोज़िश करूँगा कि मैं आपकी हल्क कर सकूँ और इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी और कांड अगरी वीडियो में ना ख्यान लगेगा असलाम होने की